परुखाबाद बस स्टेंड से एक विवाहिता का अफरल कर बंधक बना कर गैंग रेप किया गया विवाहिता दो माह की गर्भुवती है चार युवकों ने 16 अगस्त को नशीला प्रधात सुगा कर अफरल कर लिया था शुकुवार तरके पीडिता रोपियों के चंगुल से भाग कर फरुखाबाद के राजेपुर के बहादुर गाउं पहुची और ग्रामीडियों को आप बीती बताई इसके बाद गाउं वालों ने राजेपुर कुलिस को घटना की जानकारी दी मौके पहुची पुलिस ने पूछ ताच की फिर पीडिता को लेकर हरदोई ये मूर्चा कटरी गाउं पहुची जहां विवाहिता को बंधक बना कर रखा गया तब पुलिस चार्ज परताल में लगी हुई है बहादुर गाउं में ग्रामीडों ने कहा पीडिता जवाई तो बधवास हालत में थी उसे कुछ भी सई तरीके से याद नहीं है काफी डरी हुई थी पीडिता की बाद सुनने के बाद राजेपुर पुलिस को सूचना दी राजेपूर्था नद्य दिनेश कुमार गौतम गाउं पहुचे और पीडिता से पूचताच की इसके बाद पुलिस पीडिता को लेकर हर दोई के मूर्चा कट्री गाउं उसके घर पहुची जहां पीडिता को बंदक बनाय जाने की बाद बताई थी मौके पर एक महिला मिली पूचताच करने पर महिला ने को बताये की लड़की की चाची फूफा और बुवा ने असी हजार लेकर उसे यहां पर चार दिन पहले छोड़ गये थे पुलिस गैंग रेप के साथ पीडिता को बेचे जाने के एंगल में भी जाच कर रही है परुखाबाद के एसकी अशुक कुमार मीरा ने बताये की मह मिला से भी पूस्ताच की जा रही है ब्यूरो रिपोर्ट आई पीएन